हेलो दोस्तों दोस्तों SSC GD constable medical के एडमिट कार्ड किस दिन आएंगे और आप उसे कहां से डाउनलोड कर पाएंगे उसकी सारी इन्फॉर्मेशन आपको हम देने वाले हैं। देखिए दोस्तों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है और आप SSC GD medical और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की वेट कर रहे हैं तो चैनल को Subscribe ज़रूर कर लीजिएगा। यहाँ पर मैं आपको पल पल की अपडेट देता हूँ SSC GD Constable की। कोई भी नोटिफिकेशन या कोई भी नोटिस आपसे छूटे ना, इसलिए चैनल को Subscribe ज़रूर कर लीजिएगा और साइड में जो बेल आइकन होगी उसे प्रेस कर दीजिएगा। देखिए दोस्तों, SSC GD Constable को लेकर अभी ऑफिशियल कोई भी नोटिस नहीं आया है, ना तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से रिलेटेड, ना मेडिकल से, ना ही फिजिकल क्वालिफाई लिस्ट को लेकर कोई भी नोटिस देखने को मिला है। देखिए दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ एक्सपेक्टेड डेट जो आप अपने फिजिक अपने मेडिकल और मेडिकल के एडमिट कार्ड की देख सकते हैं। देखिए, जो आपका मेडिकल के एडमिट कार्ड की एक्सपेक्टेड डेट है वो है दोस्तों लास्ट वीक ऑफ दिसंबर। अब लास्ट वीक ऑफ दिसंबर में कब? देखिए 25 तारीख के बाद में, ठीक है, दिसंबर में 25 तारीख के बाद में ही आपको एडमिट कार्ड की लिंक ओपन होने को मिलेगी, ठीक है, उसकी ऑफिशियल लिंक एक्टिवेट करी जाएगी 25 तारीख के बाद दिसंबर में। और आपके जो मेडिकल स्टार्ट होंगे दोस्तों, जनवरी 15 जनवरी के बाद से आपके मेडिकल स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। ये आप एक्सपेक्टेड डेट मानकर चलिए, इसी समय आपके एडमिट कार्ड की लिंक भी एक्टिवेट की जाएगी और आपके जो मेडिकल हैं वो भी जनवरी 15 तारीख के बाद में आयोजित किए जाएंगे। अब देखिए आप लोग डाउनलोड कैसे कर पाएंगे आपके एडमिट कार्ड को। देखिए, आपको एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर आपके एडमिट कार्ड देखने को मिलेंगे या फिर सीआरपीएफ की ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको आपके एडमिट कार्ड देखने को मिलेंगे मेडिकल के, ठीक है। मेडिकल के जो एडमिट कार्ड का टेंडर दिया हुआ है वो सीआरपीएफ को दिया हुआ है, तो लिंक सबसे पहले सीआरपीएफ पर ही एक्टिवेट होगी, उसके बाद आपको उसकी लिंक एसएससी पर भी मिल सकती है। दोस्तों, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा ताकि उन्हें इसकी एक्सपेक्टेड डेट के बारे में अंदाज़ा हो। शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को Subscribe ज़रूर करिएगा और साइड में जो बेल आइकन होगी उसे भी प्रेस कर दीजिएगा।